हेलो, गुड इवनिंग छात्रों, वेरी वेरी गुड इवनिंग बच्चों। kaksha 10 के ncert गणित प्रश्नावली 12.1 आज शुरू हो चुका है, जिसका नाम है वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल। आज हम क्वेश्चन आपको नहीं दिखा रहे हैं, क्वेश्चन मुंह से बोल रहे हैं, सुन लीजिए और लिख लीजिए। अगर आप हाई स्कूल में हैं तो क्वेश्चन ध्यान से सुनिए, मैं आराम से बोल रहा हूँ। लिखिए, क्वेश्चन नंबर पहला है, दो वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः 19 सेंटीमीटर और 9 सेंटीमीटर हैं। उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि यानी सर्कमफ्रेंस इन दोनों वृत्तों की परिधियों के योग के बराबर है। मतलब समझ रहे हो? सुनो, दो सर्कल दिए गए हैं और उनके रेडियस भी दिए गए हैं, समझ रहे हो? और टू सर्कल दिए हैं, इनके रेडियस भी दिए गए हैं और रेडियस इनके अलग-अलग हैं। यहाँ पर आपको थोड़े से समझना है। इसका जो है, अब मान लो आर वन है रेडियस जो कि 9 सेंटीमीटर है बाबू, ठीक है। दूसरा वाला जो है आपका ये थोड़ा बड़ा है, ये सर्कल आपको क्या करना, थोड़ा बड़ा बनाना है, इसे थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है, सेकंड वाला तो ये थोड़ा बड़ा है उससे। इसका मान लो are to है तो ये 19 सेंटीमीटर है। तो कह रहा है कि एक तीसरा सर्कल है, ठीक है, ये वृत्त है, गोला गोला आपको बनाना है, हम अंडा बना दे रहे हैं, आलू बना रहे हैं, वो अलग बात है, ठीक है। सुनो, तीसरा है, इसका आपको रेडियस निकालना बाबू, ये आर थ्री, ये हमें नहीं पता है, ठीक है, ये निकालना है। कह रहा है कितना होगा, ये आपको ज्ञात करना है। लेकिन जितना इसकी परिधि है, इसकी परिधि यानी सर्कमफ्रेंस है, दोनों को जोड़ करके जो परिधि बनती है वो इसके बराबर है, ऐसा कुछ कह रहा है। क्वेश्चन एक बार फिर से सुन लीजिए। कह रहा है दो वृत्तों की त्रिज्याएं, त्रिज्याएं का मतलब रेडियस, ठीक है, क्रमशः 19 सेंटीमीटर और 9 सेंटीमीटर है। तो उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। उस वृत्त का मतलब इस वृत्त का, जिसका आ, हाँ, जिसकी परिधि, परिधि मतलब सर्कमफ्रेंस, इन दोनों वृत्तों की परिधियों के योग के बराबर है। कह रहा है कि इन दो वृत्त तो दिए, इनकी त्रिज्याएं दी गई हैं, हमें तीसरे वृत्त का त्रिज्या बताओ, लेकिन इन दोनों वृत्तों का इससे रिलेशन इतना है कि इनकी दोनों की परिधियों का योग इसकी परिधि के बराबर है, ठीक है। चलिए लिखते हैं, जो जो दिया है लिखिए फटाफट। सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल लिखिए, circumference of circle, English medium वाले लिखेंगे, हिंदी वाले लिखेंगे आ, वृत्त की परिधि बराबर क्या होता है, टू पाई आर, ये सूत्र होता है, आप सबको पता है।
होता है ना? हम्म, चूंकि हमें टू सर्कल के बारे में पहले से ऑलरेडी दिया है कि इनका जो सम है वो तीसरे के बराबर है, ये तो डिफॉल्ट फार्मूला है, तो हम इसी का यूज करेंगे। टू पाई और पहले वृत्त के लिए R one plus two pi दूसरे वृत्त के लिए R two equal to pi तीसरे वृत्त के लिए आर थ्री। इस फार्मूले में हमने क्या किया, इन तीनों सर्कल को अरेंज कर लिया, यानी हमने तीनों वृत्तों की परिधि का यहाँ पर हिसाब कर दिया। वैसे नॉर्मल वृत्त की परिधि का सूत्र ये होता है सर्कमफ्रेंस का, क्योंकि हमारे पास जो आर है वो अलग अलग है, R one R two R three, ये हो गया। इसमें से देखो बाबू आप एक टू पाई कॉमन ले सकते हो, तो R one plus R two बचेगा इन दोनों में, समझ रहे हो। इसमें देखो इसे हम two pi into R three कर सकते हैं, तो यहाँ से टू पाई से टू पाई कैंसिल हो जाएगा, R one plus R two equal R three बचेगा। ये आपका फार्मूला बन गया एक प्रकार से आंसर लाने के लिए। आर वन और आर टू का मान आपको दिया है, आर वन का मान नौ दिया है बाबू, आर टू का मान उन्नीस दिया है, इक्वल आर थ्री, जोड़ोगे अट्ठाईस आएगा इक्वल आर थ्री, ये आपका आंसर आ गया ट्वेंटी एट सेंटीमीटर। ठीक है, आप कह सकते हो ये हो गया ट्वेंटी एट सेंटीमीटर आंसर। किसी को कोई डाउट है तो बता दीजिए निसंकोच। सेकेंड क्वेश्चन जल्दी करिए। देखो बच्चों आप ध्यान से क्वेश्चन देखो भैया, तभी मजा आएगा, नहीं मजा नहीं आएगा। क्वेश्चन मैं बोल दे रहा हूं, आप सुन लीजिए, हाई स्कूल में पहुंचे हो ना। चलिए सेक, नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। अगला, कक्षा दस की ncert किताब है, याद रखना। ncert में मिलाओगे तो डायरेक्ट मिलेगा सेम टू सेम, चाहे हिंदी मीडियम से हो या इंग्लिश मीडियम, सब में मिलेगा। कह रहा दो वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः आठ सेंटीमीटर और छह सेंटीमीटर हैं, उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल इन दोनों वृत्तों के क्षेत्रफलों के योग के बराबर है। इंग्लिश में भी सुन लो, इंग्लिश में सुनो। The radius of two circles are eight centimetre and six centimetre respectively. Find the radius of the circle having area equal to the sum of areas of two circles. फिर से, the radius of two circle are eight centimetre and six centimetre respectively. Find the radius of circle having area equal to the sum of the areas of the two circles. चलिए देखते हैं, ये भी सेम ऐसे है, इसमें भी तीन सर्कल का काम लगेगा। क्वेश्चन आप सुन लिए हो, अब सोल्यूशन पे आ जाओ। देखिए बच्चों, आप सबको पता है कि इस तरह से दो सर्कल दिए गए हैं जिनके क्षेत्रफलों का जो योगफल है वो तीसरे के क्या है, बराबर है ना। और तीसरे वाले का क्या पूछ रहा है, तीसरे वाले जो वृत्त है उसकी त्रिज्या यानी रेडियस फाइंड करनी है। चलिए बहुत आसान है, लिखिए एरिया ऑफ सर्कल, हिंदी में लिखिए वृत्त का क्षेत्रफल बराबर, वृत्त का क्षेत्रफल बराबर।
क्या होता है? पाई आर का स्क्वायर, ये आप सबको पता है, हिंदी इंग्लिश दोनों में बोला हूँ। हमारे पास टू अलग अलग सर्कल हैं, ठीक है, तो आर हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट है, तो ये पाई आर वन का स्क्वायर और प्लस पाई are to का स्क्वायर इक्वल, इनका जो सम है वो थर्ड वाले सर्कल के योग के बराबर है, ऐसा क्वेश्चन में कहा गया है। तो तीसरे वाले का क्या है, आर थ्री, ये क्लियर है। इसमें पाई कॉमन ले लोगे तो आर वन का स्क्वायर और are to का स्क्वायर इक्वल आर थ्री का स्क्वायर, ठीक है, डन। भैया ये पाई को कहाँ गायब कर दिया अभी पहले ही? नहीं, पहले मत गायब करो, अन्याय हो जाएगा। हाँ, ये अब पाई से पाई खत्म कर सकते हो, तो आपका आर वन स्क्वायर प्लस ये are to का स्क्वायर इक्वल आर थ्री का स्क्वायर ये हो सकता है। यहाँ से समझो, आर वन, are to और आर थ्री के मान आपको दिए गए हैं। अभी अभी क्वेश्चन में कह रहा था कि एट सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर ये दिए गए हैं, तो ये छः था, ये क्या था, आठ था, दिया गया ना, तो रख दो भैया ये छः का स्क्वायर और ये आठ का स्क्वायर इक्वल ये आर थ्री का स्क्वायर आएगा, ये छत्तीस प्लस चौंसठ इक्वल आर थ्री का स्क्वायर, ये हो जाएगा हंड्रेड इक्वल आर थ्री का स्क्वायर। फाइनल में दस आ जाएगा आर थ्री, ठीक है, कितना आ जाएगा, टेन सेंटीमीटर। इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम, कोई एनी डाउट नहीं ना? यानी आपके जो तीनों सर्कल दिए गए थे उसमें से पहले दूसरे का आपको त्रिज्या दिया गया था, थर्ड वाले का नहीं दिया गया था, निकालना था, सो मैंने निकाल दिया, ठीक है। किसी को कोई डाउट, एनी डाउट नहीं ना? तीसरे क्वेश्चन पे चलें। देखो भैया बाबू, तीसरा क्वेश्चन आप लोग कर लीजिएगा, ये होमवर्क रहेगा। चौथा पांचवा हम आपको करवाएँगे जल्दी से ही, तुरंत फटाफट, चलो जल्दी करो। सभी साथी सेशन को लाइक कर दें तुरंत और अगले क्वेश्चन के लिए तैयार हो जाएँ। और जो साथी अभी तक PVRstudy यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो सब्सक्राइब कर लें। अरे चाचा ये एड नहीं आ रहा है, अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ो, चलो जल्दी चलो फटाफट। कोई डाउट है तो बोलो फट से। चलिए अगला क्वेश्चन बस थोड़ी ही देर में आते हैं। आज का वीडियो छोटा सा रहेगा बाबू, ठीक है, थैंक यू.